तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल samrat academy। तो दोस्तों मेरा नाम आकाश है स्टूडेंट। इस video main हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के English grammar के, और मैं इस video में बताऊंगा कि मोस्ट Important application, वो Application की जो 2021 बोर्ड में आने वाले हैं। बहुत लड़कों ने कमेंट किया था कि Application बता दीजिए, तो मैं आपको फाइनली इस video में आपको कोई देखने की जरूरत नहीं है इस video के बाद कि कोई Application की वीडियो आप देखें। मैं जो Application बता दूंगा अगर उसको याद कर लेते हैं तो उस, उसके अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो चलिए आज इस video में मैं मोस्ट Important application बात करूँगा कि कौन से मोस्ट Important application है जो कि 2021 बोर्ड में आएंगे, ठीक है। तो चलिए उसको देख लेते हैं, उसको ध्यानपूर्वक आपने नोट कीजिएगा और अच्छे से याद करके जाइएगा स्टूडेंट। चलिए स्टूडेंट देखिए, ये आपका जब इंग्लिश का पेपर देंगे तो क्वेश्चन नंबर 13 आएगा। इंग्लिश के पेपर में क्वेश्चन नंबर 13 आता है और कहता है Application लिखने के लिए। देखिए दो Application देगा, दोनों में से कोई ना कोई एक Application करना होता है जो कि आपको 4 मार्क्स दिलाता है, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए मैं इसमें से 3 Application आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बताऊंगा, तीनों Application याद कर लेते हैं तो एक जरूर आएगा, ठीक है। तो चलिए सम Important application है उसको देखते हैं। देखिए आपको बोलेगा क्या पहला Application नोट कीजिए जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और स्टूडेंट पहला Application ये बोल रहा है कि write an application to the prince-, uh, principal of your college requesting him to grant you leave for a week to attend your sister marriage. Do not write your name and roll number. Student कह रहा है कि एक Application लिखे प्रिंसिपल को अपने कॉलेज की छुट्टी के लिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए और फॉर लीव या अ वीक फॉर अटेंड, मतलब एक सप्ताह के लिए आप उनसे छुट्टी मांगिए। और आप कहाँ जा रहे हैं, your sister marriage, आपकी बहन की शादी है और बहन की शादी के लिए आपको छुट्टी मांगना है प्रिंसिपल से। किस प्रकार आप Application लिखेंगे और उसमें आपका नेम नहीं लिखना है और नहीं आपका रोल नंबर लिखना है, आगे आपको प्रस्ताव दिया है, ठीक है, इसी के अनुसार हमको लिखना है। तो चलिए देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है, इसी कैटेगरी के आते हैं, ठीक है। तो देखिए आंसर किस प्रकार लिखेंगे, मतलब इसका Application किस प्रकार लिखेंगे। तो सबसे पहले आपको लिखना है कि the principal, क्या लिखना है, the principal. और जिस स्कूल में आप पढ़ते हो, देखिए मेरा स्कूल जब हम हाई स्कूल में पढ़ते थे तो के बी एस इंटर कॉलेज में पढ़ते थे, इसलिए मैं के बी एस इंटर कॉलेज यहाँ पे लिख दिया हूँ जो कि गाजीपुर में है, ठीक है। तो इस तरह आपको भी जहाँ स्कूल में पढ़ते हैं आपको लिख देना है। फिर जिस, अ, जिस डेट को आप Application लिख रहे हो उस डेट को लिखना है, लेकिन यहाँ पे सन आपको नहीं 2021 2022 ये नहीं दर्शाना है, लास्ट में एस एक्स एक्स कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको हेडिंग डालना है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बारे में अपना कंडीशंस लिखना है, ठीक है। तो लिखिए कि leave for a week to attend sister marriage, respect sir, respect sir के बाद कामा लगा के एक लाइन नीचे छोड़ देना है आप लोगों को। इसके बाद आपको यहाँ से लिखना है कि most respectfully I beg to say that I have to attend the marriage to my sister, it will take place on, uh, 13th of this month, being the only sons of my parents. I have to help my father in making the arrangements. Uh, therefore, I res-, uh, request you to kindly grant me leave from 12th December to 15th December 2000 dot dot यहाँ पर कर दीजिएगा। I would be highly obliged to you. फिर लास्ट में आपको लिख देना है कि thanking you your obediently X Y Z लिख देना है स्टूडेंट, ठीक है। इस प्रकार जाकर इस प्रकार आपको तब लिख देना है, तब जाके आपका Application पूर्ण रूप से कंप्लीट होगा। तो पहला Application उम्मीद करता हूँ कि आपने इसे नोट कर लिया होगा। मैं इसको दिखा देता हूँ स्क्रॉल करके, ताकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको आप नोट कर लीजिएगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए हम बढ़ चलते हैं अब दूसरे Application की ओर, इसको जरूर से लिख के याद कर लीजिएगा स्टूडेंट। देखिए दूसरा जो ये बता रहा हूँ, ये जाके आप प्रीवियस ईयर में पेपर में चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर Application है, इसमें बता रहा हूँ आप लोगों को। कह रहा है कि राइट एन Application, एक Application लिखिए टू द प्रिंसिपल को ऑफ योर कॉलेज, अपने स्कूल के प्रिंसिपल को एक Application लिखिए, informing him about your sickness and requesting to may grant leave for absence for 4 days, do not write your name. कह रहा है कि अगर आपका सिकनेस, आपका कोई कमजोरी, आपका तबीयत खराब है, उस विपक्ष में अगर Application आपको लिखना अपने टीचर यहाँ पे छुट्टी के लिए, वो भी कितने के लिए, 4 दिन के लिए, 4 दिन के लिए, तो Application कैसे आप लिखेंगे। और Application लिखते समय आपको अपना नेम नहीं लिखना है और नहीं एड्रेस लिखना है स्टूडेंट, ठीक है। आगे आपको इंस्ट्रक्शन दे चुका है। तो अब इसी के विपक्ष में हमको लिखना है Application. तो देखिए Application किस प्रकार लिखेंगे इसका। तो स्टूडेंट देखिए सबसे पहले आपको डालना है द प्रिंसिपल, और द प्रिंसिपल डालने के बाद जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं उसका नाम लिख दीजिए, जिस डेट को आप लिख रहे हैं उसका नाम लिख दीजिए, ठीक है, वो डेट लिख दीजिए। इसके बाद आप हेडिंग डालेंगे सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट हेडिंग डालने के बाद आप जो कंडीशन लिखिए कि leave application for 4 days due to sickness, ठीक है, रिस्पेक्ट सर, फिर कॉमा लगा के नीचे से लिखना है आप लोग, ये नहीं कि कॉमा लगा के आगे से लिखने लगे, नहीं, एक लाइन नीचे छोड़ के कि I wish to inform you that I have been suffering from food poisoning since yesterday. The doctor has advised me to take complete bed rest for days. So I request you to grant me leave for 4 days from 8th March twenty X X to eleventh March twenty X X. आपको मैं बताया हूँ कि डेट आपको पूरा नहीं लिखना है किस सन में है, ठीक है। Medical certificate is attached herewith I shall be highly oblige to you for the same your obediently X Y. यहाँ पे आपका नाम भी नहीं लिखना है, ठीक है। तो देखिए कितना मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको बहुत अच्छे तरीके से बता दिया स्टूडेंट। इसी प्रकार से लिखा जाता है, बहुत ही सिंपल तरीका होता है लिखने का, मैं जो कि एक्सप्लेन करके आपको दिखाया हूँ, ठीक है। इससे सिंपल हो ही नहीं सकता आप, ठीक है। तो इतना आप सिंपल मैं बता दिया हूँ कि आप कोई भी आएगा तो इसे आप लिख सकते हैं। यही आने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, ठीक है, इंपॉर्टेंट ये चीज़ है। पहला भी इंपॉर्टेंट था, दूसरा भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे दो Application मैंने आप लोगों को बता दिया स्टूडेंट, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। अब एक लास्ट और बचा है, उसको मैं बता देता हूँ, उसको आप नोट करके याद कर लीजिए। चलिए स्टूडेंट देखिए तीसरा Application है कि आप तीसरा Application जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि राइट एन Application, एक Application लिखिए टू द प्रिंसिपल को of your college requesting him to grant leave week leave your yes father in hospitalize, do not write your name and roll number. कह रहा है कि आपके पिताजी हैं जो तबीयत खराब, उनको हॉस्पिटल में भर्ती हैं और इसलिए आपको छुट्टी चाहिए प्रिंसिपल को। तो वहाँ पे किस प्रकार आप Application लिखेंगे छुट्टी के लिए, और यहाँ पे भी आगे दे दिया है कि ना आपका रोल नेम लिखना है और नहीं आपका रोल नंबर लिखना है स्टूडेंट, ठीक है। तो चलिए देखिए किस प्रकार आप लिखेंगे। सबसे पहले आंसर में आपको लिखना है यहाँ पे कि द प्रिंसिपल और जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं उसका नाम, और जिस डेट को आप Application लिख रहे हैं उस डेट का, उस डेट को लिखना है। इसके बाद सब्जेक्ट हेडिंग डालना है स्टूडेंट, और सब्जेक्ट हेडिंग डालने के बाद आपको तब वो कंडीशंस लिखने हैं। और कंडीशंस क्या रहेंगे आपके यहाँ कि लीव फॉर 4 डेज, Leave for 4 days to look after my father and mother. चाहे अगर पापा बीमार रहेंगे तो पापा का लिख दीजिएगा, या तो यहाँ पे मदर देगा कि मदर हॉस्पिटलाइज में है तो मदर लिख दीजिएगा वहाँ पे, ठीक है, दोनों दे सकता है। तो चलिए इसमें देखिए फिर आपको लिखना है रिस-, अ, रिस्पेक्ट सर, रिस्पेक्ट के बाद कामा लगाना है, फिर नीचे लिखना है। तो फादर मदर देगा तो यहाँ पे आप हैंडल कर लीजिएगा, ठीक है, फादर देगा फादर, मदर देगा तो मदर लिख लीजिएगा। फिर यहाँ पे लिखना है कि most respectfully I wish to request you to grant me leave for 5 days since my mother, देखिए since my mother suffering from fever, तो यहाँ पे देखिए मदर लिखा है, फादर का फादर लिख लेना है, ठीक है। फिर my father has gone out of station and there is nobody else to look after her, the doctor has advised her completed bed rest, so I have to be home to take care of her. I assure you that I would make up for the loss of my studies by coordinating with my classmate and the teachers. I will be highly obliged to you. Thank you. Your obediently X Y Z. तो इस प्रकार आपको लिख देना कि अगर मम्मी पापा आपके अगर हॉस्पिटल में भर्ती हो तो आपको छुट्टी चाहिए प्रिंसिपल को Application लिखने के लिए, तो आप इस प्रकार Application लिखेंगे तो 100% आपको छुट्टी दे दी जाएगी, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको लिखना। तो मैंने मोस्ट 3 Important application बता दिया, इससे बाहर जाएगा भी नहीं स्टूडेंट, ठीक है। तो इसको बढ़िया से लिख के तैयार कर लीजिएगा और इससे भी मैं आप लोगों को कल बता देता हूँ कि इससे कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट आएंगे, ठीक है। तो चलिए बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी होगी स्टूडेंट प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।